बात है आज से लगभग सात महीने पहले की, तब हमारे सौरमंडल में ओर्ट क्लाउड से आया एक घुसपैठिया जिसका नाम C slash twenty twenty two E three Z T F यानी ग्रीन comet था, जो दो फरवरी को हमारी धरती के पास से होकर गुजरा था और उसी तरह से आज एक फिर से नया comet है जो हमारी धरती के पास से होकर गुजरने वाला है, जो हाल ही में डिस्कवर किया गया है, जिसका नाम C slash twenty twenty three P one Nishimura है। Japanese amateur astronomer Hideo Nishimura ने अपने 200 mm के F3 telescope से कैनन EOS 6D की मदद से 12 अगस्त को खोजा था। और जिस तरह से ZTF को लेकर लोगों के मन में बातें चल रही थी कि वह हमारी नंगी आंखों से दिखेगा, और उसी तरह से आज फिर से इस P1 comet को लेकर हमारे मन में काफ़ी तरह की बातें चल रही हैं। तो क्या हम P1 comet को अपनी नंगी आंखों से देख सकते हैं? ये आपको पूरा वीडियो देखकर ही पता लगेगा कि हम इसे देख और telescope से कैप्चर भी कर पाएंगे या फिर नहीं। वैसे तो हमारे सोलर सिस्टम में अनगिनत ऐसे ऑब्जेक्ट हैं जो ओर्ट क्लाउड या बाहरी अंतरिक्ष से आते हैं, हमारे सौरमंडल से होकर गुजर जाते हैं, जिन्हें हम खोज भी पाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जिन्हें हम खोज भी नहीं पाते हैं। अब किसी भी comet को कैप्चर करने के लिए कुछ बातों का पता होना बेहद ज़रूरी है, जैसे उसकी ट्रेजेक्ट्री एंड लोकेशन, दूसरा उसकी डिस्टेंस, तीसरा उसका मैग्नीट्यूड। ये तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं स्काई में किसी भी ऑब्जेक्ट को telescope से या अपनी आंखों से देखने के लिए। और यहाँ पर ZTF और P1 में कुछ भी कॉमन नहीं है सिवाय comet होने के। ZTF 2 फरवरी को जब हमारी पृथ्वी के पास से होकर गुजरा था तब हमारे पास कोई भी telescope नहीं था, लेकिन हमने उसकी इन्फॉर्मेशन से उसको अपने स्मार्टफोन से पूरी रात मेहनत करके उसे कैप्चर करने के साथ साथ उसको जाते हुए भी कैप्चर किया था। और ये हमारे लिए एक वरदान से कम नहीं था कि हमने बिना किसी एक्सपेंसिव गियर जैसे telescope, गो टू माउंट या हाई एंड कैमरा जैसी चीज़ों का इस्तेमाल किए बिना ही अपने सिर्फ स्मार्टफोन से उसकी मूवमेंट को और उसे कैप्चर किया था। हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन इतनी नेक्स्ट लेवल नहीं थी कि वो किस दिशा में होगा, सिर्फ हमने कुछ ही जानकारी के बल पर ये करके दिखाया था। तो अब सवाल ये उठता है कि आज हमारे पास telescope भी है, अच्छे गियर्स भी हैं, तो क्या हम इस P1 comet को अपने telescope से कैप्चर कर भी पाएंगे? तो इसका जवाब है हाँ भी और नहीं भी। ऐसा क्यों? ZTF जब 2 फरवरी को हमारी धरती के पास से होकर गुजरा था तब उसकी लोकेशन सनसेट के बाद नॉर्थ में पोलरिस के ऊपर कमेडो पार्डिलस में थी, जो लगभग ऑल नाइट विजिबल था। तब उसका मैग्नीट्यूड 5.4 था और उस टाइम पे रात में मून लाइट भी थी, तब भी हमने उसे स्मार्टफोन से कैप्चर किया था। और आज P1 जो 12 सितंबर से 17 सितंबर के बीच में कम मैग्नीट्यूड पर विर्गो कॉन्स्टेलेशन से जाता हुआ दिखाई देगा, इसको नंगी आंखों से भी देखा जा सकता है क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड लगभग 3.3 रहने वाला है, जो काफी ब्राइट होता है स्काई में। लेकिन आपको खुश होने की ज्यादा जरूरत है नहीं, इसको हम शायद ही देख पाएंगे या कैप्चर कर पाएंगे। ऐसा इसलिए भले ही इसका चाहे मैग्नीट्यूड 3.3 हो और ये 17 तारीख को काफी ब्राइट रहेगा, लेकिन इसकी जो लोकेशन होगी वो विर्गो कॉन्स्टेलेशन की तरफ होगी और आज के समय पर विर्गो कॉन्स्टेलेशन सनराइज के समय हमें दिखाई देता है।
मतलब जब सनराइज होता है तब विर्गो कॉन्स्टेलेशन हमें सन की साइड ही दिखाई देती है और उसी समय वह comet उस कॉन्स्टेलेशन में होगा जो सन की चमक के कारण हमें दिखाई नहीं दे पाएगा। तो क्या कोई ऐसी विंडो नहीं है जब हम इसे capture कर पाएँ? तो मैं कहूँगा है। ऐसी दो विंडो थी जिसमें एक विंडो पे मैंने capture करने की कोशिश की है, वो आगे आपको मैं दिखाऊंगा, और एक विंडो बची है सत्रह तारीख को, जो आप लकीली अगर आप रहे तो आप capture कर पाएंगे। जब ये सत्रह तारीख को हमारी पृथ्वी के नज़दीक से होकर गुजरेगा तब आपको ये वेस्टर्न स्काई में सनसेट के बाद मात्र बीस से तीस मिनट के लिए ही विजिबल होगा। अगर आपका स्काई या ऐसा लैंड एरिया हो जहां पे दूर दूर तक कोई मकान ना हो, कोई पोल्यूशन ना हो, तो आप इसे अपने telescope से इजीली या अपने स्मार्टफोन से capture कर सकते हैं अगर आपके आसमान में लाइट पोल्यूशन नहीं हुआ तो। यहाँ पे कह सकते हैं टेन परसेंट चांस है capture के और नाइन्टी परसेंट चांस है नहीं capture के। अब मैंने इसे कब capture किया, वो कौन सी विंडो थी, तो तीस अगस्त थी वो विंडो जब मैंने इसको capture किया मॉर्निंग टाइम में। उसको थोड़ा मैं आपके सामने एक्सप्लेन करके और रिजल्ट आपको दिखाता हूँ क्या उसमें मुझे comet दिखा है या फिर नहीं।
अब दोस्तों मैंने जल्दी से सुबह उठ के लगभग चार बज के कुछ मिनट पे मैं उठ गया था। मैंने बहुत सारे फ़ोटो क्लिक किए, जैसे मैं आपको एक फ़ोटो सैंपल के तौर पे दिखा देता हूँ ये वाला। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें हमारा ये प्लानिट वीनस यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मैं आपको डिटेल्स दिखाऊं पहले इस फोटो की, नहीं तो आप कहेंगे ऐसे ही दिखा दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं टाइमिंग है चार बज के तैंतालीस मिनट और ये फोटो भी आप देख सकते हैं तीस आठ का यानी तीस अगस्त का ये फोटो है और टाइमिंग इस पर भी यहाँ पे आ रही है तीस अगस्त दो हज़ार तेईस। मैंने फिर यहाँ पे कुछ अल्ट्रा वाइड शॉट्स यहाँ पे लिए। एक पहले मैंने ये लेके देखा, इसमें आप देख सकते हैं कितने सारे स्टार्स यहाँ पे दिख रहे हैं और यहाँ पे होराइजन लेवल आप देख सकते हैं, घर ऐसा चमक रहे हैं जैसे मैंने दिन में इस फोटो को क्लिक किया है। यहाँ पे बस हल्का सा हमें वीनस यहाँ पे ये चमक रहा है बस, और ऊपर कुछ स्टार्स हैं, पोलेक्स स्टार है और ये कौन सा है अभी आगे बताऊंगा। तो उसके बाद मैंने थोड़े से आईएसओ को कम किया तो मुझे ये वाला फोटो यहाँ पे मिला। इसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारे स्टार्स विजिबल हैं, लेकिन यहाँ पे हमारा comet किधर है, comet कहाँ पे हो सकता है इस लोकेशन में। वैसे तो मैंने स्टेलियम में ही पता कर लिया था किधर लोकेशन पे हो सकता है, मैंने उसी साइड को यहाँ पे शूट करना स्टार्ट किया था। और आप भी स्टेरियम का यूज करना, वहां से आप लोकेशन पता कर पाएंगे किसी भी ऑब्जेक्ट की स्काई में। तो मैंने यहाँ पे पता करने के लिए किस यहाँ पे कहाँ हो सकता है, क्योंकि जूम करके देखूंगा तो मुझे कुछ भी नहीं चमक रहा है। ये कुछ स्टार्स वगैरह ये सारी चमक रहे हैं, कुछ हॉट पिक्सल्स इसमें हैं और यहाँ पे कुछ ब्राइट स्टार हैं। तो यहाँ पे मैं कहाँ पे पता करूँ कहाँ पे है वो, तो मैंने थोड़ा सा नेविगेट किया, इसको एनालाइज किया, मैंने ये बनाया है यहाँ पे सारे को मैंने नेविगेट किया। यहाँ पे बहुत ज़्यादा <laughs> टाइम लगा था इसको बनाने में, तब मैंने यहाँ पे फाइंड आउट कुछ चीज़ें यहाँ पे की। यहाँ पे वीनस प्लानेट है और यहाँ पे जो कैंसर कॉन्स्टेलेशन है, ये वो वाला कैंसर नहीं है भाई साहब, मुझे बोलने में दिक्कत हो रही है तो सॉरी। उसके बाद में ये प्रोशियन स्टार हो सकता है, प्रोशियन, यहाँ प्रोशियन स्टार है और यहाँ पे पोलेक्स स्टार है। हमारे फोटो के मुताबिक यहाँ पे बीहाइव क्लस्टर होना चाहिए, जब इसका मैग्नीट्यूड था थ्री 3.3 लगभग यहाँ पे था, लगभग यहाँ पे कैप्चर ही नहीं हुआ है। और जिस दिन हमने ZTF comet को कैप्चर किया उसकी लोकेशन यहाँ पे होनी चाहिए थी और उस टाइम इसका मैग्नीट्यूड 8 था। तो आप यहाँ पे सोच सकते हैं जो हमारा comet था C slash twenty twenty three P one Nishimura, यहाँ पे नोट विजिबल मैंने लिखा हुआ है, ये दोनों ही चीजें नोट विजिबल हैं। तो यहाँ पे, यहाँ पे कारण हो सकता है ये सब, ये डिस्टोर्शन, एटमॉस्फेयर डिस्टोर्शन और लाइट पोल्यूशन। आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई छोटी लाइट जल रही होगी, बड़ी स्ट्रीट लाइट हो सकती है, यहाँ पे उसका कितना ज्यादा पोल्यूशन यहाँ पे निकल रहा है। तब भी आप देख सकते हैं हमारा जो माइनस में रहता है वीनस स्टार, उसका भी हमें यहाँ पे कितना कम लाइट यहाँ पे मिल रही है। तो ये हम कह सकते हैं कि हम इसे कैप्चर नहीं कर पाए हैं, हम इसमें फेल यहाँ पे हो गए हैं। लेकिन हमने काफी मेहनत की है आपको नेविगेट करने के लिए कहाँ पे क्या चीज यहाँ पे हो सकती है। जैसे comet था उसकी लोकेशन यहाँ पे होनी चाहिए थी, लेकिन हम इसे नहीं कैप्चर कर पाए हैं। तो ये मैं आपको अपने डिस्कॉर्ड पर शेयर कर दूंगा, आप इसको अच्छे से देख लेना कैसे मैंने ये बनाया है। मैंने फोटोज तो काफी सारे लिए थे, और भी मैं आपको दिखाऊं, मैंने कुछ इस तरह से लिए थे, आपको वीडियो भी थी इसमें एक, मैं वीडियो आपको दिखाता हूँ। टाइम लैप लिया था, टाइम लैप में भी हमें कुछ यहाँ पे नहीं दिखा था, बस ये एक सेकंड का टाइम लैप मिला था। लगभग 46 शॉट हमने यहाँ पे लिए थे, ये वाले बारी बारी करके ये शॉट लिए थे हमने। तो हम इसमें नाकामयाब यहाँ पे रहे हैं। तो इन्फॉर्मेशन आपको देना था, काफी कमेंट आप सभी के आ रहे थे, आप यहाँ पे जाके किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को यूज करके आप नेविगेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे स्टेरियम का यूज किया था तो उसमें मैं नेविगेट यहाँ पे कर पाया हूँ। तो आप देख सकते हैं ये कॉन्स्टेलेशन ये था, ये कॉन्स्टेलेशन ये था। आज की वीडियो में इन्फॉर्मेशन देना था क्योंकि बहुत सारे कमेंट आप लोगों के आ रहे थे, तो मैंने सोचा चलिए बना ही दिया जाए वीडियो, आप जब कह रहे हैं तो। तो ये था पूरा वीडियो इन्फॉर्मेशन और कैप्चरिंग। मैंने telescope से भी ट्राई किया था लेकिन नहीं हो पाया, तो वो मैंने आपको दिखाया भी नहीं है। और आपके लिए सिर्फ लास्ट विंडो बची है 17 सितंबर की, आप जरूर कोशिश करना। अगर आपके सामने लाइट पोल्यूशन ना हो, आप ऐसे एरिया में रहते हो जहाँ पे जीरो लाइट पोल्यूशन है, तो आप डेफिनेटली इसे कर पाएंगे। तो आज की वीडियो में था इतना ही, अगर अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करना। मिलेंगे किसी एक नई astrophotography वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।